नमस्ते गाइस, मेरा नाम है अभिमन्यु। स्वागत है आप सभी का speakurbanenglish में। दोस्तों, लाइफ में हमें बहुत बार इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज करना पड़ता है। जैसा कि अगर मैं कहूँ, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, तुम मुझसे दूर नहीं रह सकती, तुम उससे दूर रहो। तो दोस्तों, दूर नहीं रह सकती, दूर रहो, इन तरीकों के सेंटेंसेस का यूज हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बहुत बार करते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही सीखेंगे इन तरीकों के सेंटेंसेस को इंग्लिश में किस रूल के अकॉर्डिंग फॉर्म किया जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, जो स्ट्रक्चर यूज होता है इन तरीकों के सेंटेंसेस में, वो होता है आपका इंग्लिश में स्टे अवे फ्रॉम। क्या होता है दोस्तों? Stay away from. अब दोस्तों रूल देखिएगा सेंटेंसेस को फॉर्म करने का। सबसे पहले आपका सब्जेक्ट, उसके बाद आ जाता है आपका हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद स्टे अवे फ्रॉम और उसके बाद लास्ट में आपका ऑब्जेक्ट। ठीक है दोस्तों, एग्जाम्पल से और बेहतर समझेंगे। देखिए, पहला है आपका मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। I can't stay away from you. I can't stay away from you. मैं नहीं चाहता हम एक दूसरे से दूर रहें। मैं नहीं चाहता हम एक दूसरे से दूर रहें। I don't want that we stay away from each other. I don't want that we stay away from each other. मैं तीन साल से उससे दूर रह रहा हूँ। मैं तीन साल से उससे दूर रह रहा हूँ। I have been staying away from her for three years. I have been staying away from her for three years. तुम्हें उससे दूर रहना चाहिए था। तुम्हें उससे दूर रहना चाहिए था। You should have stayed away from him. You should have stayed away from him.